नमस्कार, SPN9NEWS देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल और इस वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं बड़ी खबर के साथ। जी हां, राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी मिली है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी मिली है और जो शख्स जिसने ये धमकी दी है उसने साफ तौर पर कहा है कि वो राहुल गांधी को गोली मार देगा। जी हाँ, अभी पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार ये धमकी किसने दी है। शुरुआती जांच में ये पता चला है कि, अ, जो है यूपी का ये शख्स है और इसके बारे में तमाम जानकारियां जुटाने की कोशिश अभी पुलिस करती हुई नजर आ रही है। लेकिन आपको बता दें कि कांग्रेस, अ, नेता को राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी फिलहाल दी गई है और राहुल गांधी को धमकी देने की एक शिकायत पर लखनऊ पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है और जांच भी शुरू कर दी है। आपको बता दें, लगातार इस, ये पूरा मामला जो है वो अब गर्माता हुआ नजर आ रहा है। साफ तौर पर धमकी देते हुए, अ, उस शख्स ने कहा है कि वो राहुल गांधी को गोली मार देगा। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी दी गई है। आखिरकार कौन है वो शख्स जिसने राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी दी है? इस पर पूरा मामला जो है वो अब जो है संज्ञान ले रही है इसकी यूपी पुलिस और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार ये धमकी किसने दी है। केस दर्ज कर लिया गया है। आईपीसी की धारा 504, 506 और एससी एसटी अधिनियम के संबंधित धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया है। लेकिन इस पूरे मामले पर आपको बता दें, लगातार सरगर्मियां अब तेज हो गई हैं। आ, हालांकि ये शख्स कौन है अभी तक उसका कुछ भी पता नहीं लग पाया है, लेकिन यूपी पुलिस इसकी तलाश फिलहाल कर रही है। आपको बता दें, राहुल गांधी मानहानि मामले में इस वक्त जो है फंसते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं नए पासपोर्ट को लेकर के उन्होंने, आ, जो है दिल्ली हाई कोर्ट का रुख किया है। अब देखना होगा कि इस मामले पर उनको कब तक राहत मिल पाती है। बहरहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।